नमस्कार दोस्तों। दोस्तों यहाँ पर आप मेरे हाथ में दो होम्योपैथिक दवाइयों की बोतल देख रहे हैं। एक आप देख रहे हैं ये है petroleum 200 पोटेंसी में। यहाँ पर आप पोटेंसी पर मत जाइए, मुझे 200 पोटेंसी हाथ में लगी तो मैंने वो उठा ली। आप दवाइयों का नाम को ध्यान से देखिए, इसका नाम है petroleum homeopathic medicine. दूसरी दोस्तों मैं मेडिसिन की बात करूं तो ये आप देखेंगे graphites 200 पोटेंसी में ये homeopathic medicine है। नाम एक बार फिर से ध्यान से सुन लीजिए, graphites 200 पोटेंसी में। यहाँ भी पोटेंसी पे नहीं जाएंगे, केवल दवा का नाम ध्यान रखिए, ग्रेफाइटिस। अभी दोस्तों इन दोनों मेडिसिन को बताने के पीछे मेरा उद्देश्य क्या है, जैसा कि हम सभी जानते हैं कि भारत भर में हम ठंड के सीजन से शीत से प्रभावित हैं और बहुत सारे लोगों को जो skin disease होती है वो ठंडी के मौसम में बढ़ जाती है। तो ये दोनों दवाएं जो हैं अभी के सीजन में होने वाली जितनी भी skin disease है उसमें सबसे प्रमुख homeopathic medicine होती है। और यदि अभी के समय में आपको कोई skin disease परेशान कर रही है तो ये समझिए कि आपका डॉक्टर आपको ग्रेफाइटिस या petroleum इन दोनों दवा में से ही कोई दवा यूज़ करेगा। सबसे पहले हम इनके लक्षणों के बारे में बात करेंगे और फिर बात करेंगे कि हम कहाँ पर petroleum देंगे और कहाँ पर graphites homeopathic medicine का यूज़ करेंगे। दोस्तों petroleum देने के कुछ विशेष लक्षण हैं। सर्दी के मौसम में यदि किसी व्यक्ति के हाथ पांव बहुत ज़्यादा जगह-जगह से फटते हों, जगह-जगह से दरारें पड़ती हो, जगह-जगह से चटक जाते हो, या हम कहें जैसे स्किन फटती है, अंगुलियों के किनारे फट जाते हैं, गाल फट जाते हैं, हाथ की हथेली फटती है, पाँव के तलुए फटते हो, परंतु ऐसा खासकर केवल सर्दी के मौसम में ही होता हो, मतलब सर्दी का मौसम आया और स्किन फटी, परंतु जैसे ही गर्मी का मौसम आया या मौसम में थोड़ी सी गर्मी आई वैसे ही ये सारी चीज़ें नॉर्मल हो गई, तो यहाँ पर हमें petroleum मेडिसिन देना पड़ेगा। यदि किसी व्यक्ति को शरीर पर बहुत सारी बारीक बारीक फुंसियाँ होती है, उन फुंसियों से पतला पानी के जैसा जो है स्त्राव निकलता है, सिक्रेशन होता है, तो दोस्तों और ये जो skin disease हुई है, चाहे आप इसे एक्जिमा नाम दे दीजिए या कोई भी skin disease दे दीजिए जिसमें छोटी छोटी फुंसियां हैं, पतला पानी जैसा स्त्राव निकल रहा हो, दोस्तों ये यदि ठंड के मौसम में ही होता हो और जैसे ही गर्म गर्मी आना शुरू हुई वैसे ही ये ठीक हो जाता हो, तो इस तरह के एक्जिमा में आप केवल petroleum homeopathic medicine का यूज करेंगे। petroleum दवा को आज बताने के पीछे एक और मकसद है कि अभी के मौसम में आप सभी में से बहुत सारे लोग ऐसे होंगे जो एक विशेष प्रकार की खांसी से परेशान होंगे। ये खांसी दिन भर अच्छी रहती है, किंतु रात के समय जैसे ही आप बिस्तर पर सोने की कोशिश करते हैं ये खांसी बढ़ जाती है। रात में खांसी चलना, दिन में बिल्कुल खांसी नहीं चलना, ये petroleum का बहुत ही शानदार मुख्य लक्षण है। तो आज का हमारा petroleum दवा के बारे में बताने का उद्देश्य ये है कि आप इन लक्षणों के प्रति जागरूक हो सके।
तीसरा दोस्तों petroleum का लक्षण यह है कि व्यक्ति को शरीर में जगह-जगह ठंडक सी अनुभव होती है। कभी उसे लगेगा मेरा कोई एक हाथ बहुत ज़्यादा ठंडा हो, कभी उसे लगेगा कि मेरे सीने के अंदर कोई विशेष जगह पे बहुत ज़्यादा ठंडा सा लग रहा हो, पीठ पे किसी भाग पर बहुत ज़्यादा ठंडा सा लगेगा। तो ये सब petroleum के लक्षण हैं। इन सभी लक्षणों के साथ यदि किसी व्यक्ति को कोई स्किन डिसीज हो रही हो ठंड के समय में, गर्मी आते ही ठीक हो जाए, तो ध्यान दीजिए आपको उसे petroleum औषधि देना है और अभी के सीजन में आपके पास ऐसे बहुत सारे मरीज आएंगे। दूसरी औषधि की बात करूं दोस्तों, तो दूसरी औषधि थी graphites. Graphites के बारे में भी आप जान लीजिए कि इसमें भी इसी तरह के लक्षण पाए जाते हैं। दोस्तों इसमें भी उंगलियों का जगह जगह से चटकना, चटकने से मतलब है उंगलियों पे दरारें पड़ जाना या शरीर में कहीं पर भी दरारें पड़ जाना, एड़िया जगह जगह से फटना, हाथ जगह जगह से फटना। ना केवल ये जो स्किन है ये सॉफ्ट होती है, इसकी तुलना में नाखून जो बहुत ज़्यादा हार्ड होते हैं ये भी यदि जगह जगह से तिड़कने लग जाए, चटकने लग जाए, आप देखेंगे बहुत सारे लोगों के नाखूनों में दरार पड़ने लग जाती है। इन सभी के लिए दोस्तों graphites यूज़ की जाती है। और ठंड के मौसम में इस औषधि को बताने का उद्देश्य ये है कि ठंड के समय में ये बहुत ज़्यादा देखने में आता है। दोस्तों बहुत सारे लोगों का जो मलद्वार होता है, गुदाद्वार होता है, वो भी बार बार जगह जगह से तड़कने लगता है, दरारें पड़ने लगती है, जिसे बोला जाता है फिशर्स। और उसमें यदि व्यक्ति लेटरिन के लिए जाता है और उस समय बहुत ही ज़्यादा असहनीय दर्द होता है तो graphites यूज़ करते हैं। स्किन की डिजीज़ में यदि व्यक्ति को जगह जगह पर फुंसियाँ हो रही हो और उसमें शहद जैसा चिपचिपा स्त्राव निकल रहा हो तो वहां पर graphites देते हैं। दोस्तों एक्जिमा कैसा भी हो, यदि उसमें भी इस प्रकार फुंसियाँ हो रही है और शहद जैसा चिपचिपा स्त्राव जो उस पूरे एक्जिमा वाली जगह को भर दे, वहां पर graphites दिया जाता है। तो हमने देखा कि हम फुंसियों के केसेस में petroleum भी दे रहे थे और graphites भी दे रहे हैं, परंतु दोनों में एक अंतर है। petroleum यदि उन फुंसियों से पतला पानी जैसा स्त्राव निकलता है तो petroleum देंगे, उन्हीं फुंसियों से यदि शहद जैसा चिपचिपा स्त्राव निकलता है जो उस पूरी जगह को भर लेता है तो वहां पर graphites देंगे। ये फर्क नहीं पड़ता कि ये जो एक्जिमा या छोटी छोटी फुंसियाँ हो रही है ये शरीर के किस हिस्से पर है। ये किसी व्यक्ति के पूरे सर पर हो सकती है, कान के पीछे हो सकती है, आंख के ऊपर हो सकती है, जोड़ों पर हो सकती है, उंगलियों के बीच में हो सकती है। आप देखेंगे बहुत सारे लोगों को उंगलियों के यहाँ पर बारीक बारीक फुंसियाँ हो जाती है। तो ये जो लक्षण मैंने बताए, यदि पतले पानी जैसा स्त्राव तो petroleum, शहद जैसा गाढ़ा स्त्राव तो वहां पर देंगे हम graphites. जैसा मैंने आपको बताया कि यदि ठंड में बीमारी बढ़ जाती है, गर्मी में कम हो जाती है या खत्म हो जाती है तो petroleum देंगे। परंतु दोस्तों यदि व्यक्ति को इसी तरह की फुंसियाँ या इसी तरह जो उंगलियां चटक रही है, मलद्वार चटक रहा है, जगह जगह दरारें पड़ रही है, ये ठंड के मौसम में भी होती हो और गर्मी के मौसम में भी होती है, तो वहां पर हम graphites यूज करेंगे। तो अभी चूंकि ठंड का मौसम है तो petroleum तो इसके लिए है ही, किंतु यदि कोई मरीज आपके पास आकर कहता है कि मेरे साथ ये जो स्किन का फटना या नाखून का फटना या जोड़ों का फटना या मलद्वार का फटना, ये ठंड के मौसम में भी होता है और गर्मी आती है तब भी होता है, तो हम दोस्तों उस मरीज को graphites दवा देंगे।
graphites का जब भी मरीज आपके पास आएगा और वो स्किन डिसीज की कंप्लेंट लेके आएगा, उसके साथ उसको कब्ज जरूर पाया जाएगा, क्योंकि ग्रेफाइटिस कब्ज की भी बहुत अच्छी दवा है। यदि किसी व्यक्ति को मैंने जैसा आपको बताया इस स्किन डिसीज के साथ कब्ज होती हो और कब्ज में जो स्टूल पास होता है वो बकरी की लेंडी की तरह गोल गोल छोटे छोटे या लंबी लंबी बकरी की लेंडी की तरह होता है, सूखा कठोर, तो समझ लीजिए कि वो ग्रेफाइटिस का पेशेंट है, उसे ग्रेफाइटिस देने से वो व्यक्ति बहुत जल्दी ठीक होगा। तो यहाँ पर ठंड के मौसम में आप विशेष ध्यान दीजिए, स्किन कंप्लेंट की दो बहुत ही शानदार मेडिसिन, एक petroleum दूसरा ग्रेफाइटिस। दोनों में केवल एक अंतर, यदि व्यक्ति आपसे आकर कहता है कि मुझे अभी ये जो समस्या हुई है केवल ठंड के मौसम में होती है, जैसे ही मौसम गर्म होता है मेरी समस्या ठीक हो जाती है, आप उसे देंगे petroleum. यदि व्यक्ति यही सब समस्या लेकर आता है और कहता है कि मुझे ठंड आने पर भी ऐसा होता है, गर्मी आती है तब भी ऐसा होता है, तो आप उसे देंगे ग्रेफाइटिस। मतलब एक तरफ व्यक्ति श्योर है कि मेरे साथ ठंड के मौसम में ये समस्याएं होती है, petroleum की तरफ जाएंगे। एक तरफ व्यक्ति कंफ्यूज है कि नहीं मुझे ठंड में भी हो रहा है, गर्मी में भी हो रहा है, मुझे खुली हवा में भी आराम मिल रहा है, मुझे चादर वगैरह ओढ़ लेता हूँ तो भी आराम मिल रहा है, मैं बंद कमरे में भी मुझे ठीक लगता है, मुझे एकदम बाहर घूमने जाता हूँ तो भी ठीक लगता है। व्यक्ति कंफ्यूज रहता है, बता नहीं सकता आपको कि ठंडे मौसम में फ़ायदा है या गर्मी के मौसम में फ़ायदा है, खुली हवा में फ़ायदा है या बंद कमरे में फ़ायदा है। तब आप समझ जाइए कि इसे ग्रेफाइटिस देने की ज़रूरत है। video का मकसद ये था कि अभी के मौसम में सबसे ज़्यादा इसी तरह के मरीज आ रहे हैं, तो आप इन दोनों मेडिसिन में से क्लियर करें और मरीज को दीजिए, देखिए कितने शानदार आपको रिजल्ट मिलते हैं। उम्मीद करूंगा ये दोस्तों video आपको जरूर पसंद आएगा। video पसंद आए तो प्लीज़ video को लाइक करें, चैनल को subscribe कीजिए और ठंड के ये दो मुख्य होम्योपैथिक औषधि petroleum और ग्रेफाइटिस अपने पास जरूर रखिए। बात करते हैं इनकी डोज की, इनकी पोटेंसी की। जैसे मैंने आपको बताया कि आप ये 200 में मत जाइए, तो वो केवल इसलिए क्योंकि यदि आपके पास कोई एक्यूट केस आया है, मतलब बीमारी अभी अभी हुई है, चाहे वो स्किन की कंप्लेंट हो या खांसी हो, तो आप उसे दोस्तों petroleum या graphites 30 पोटेंसी में सुबह दोपहर रात दिन में 3 बार दे सकते हैं। यदि आपके पास कोई क्रोनिक केस आया है, पुराना केस आया है एक्जिमा का या <clears throat> कोई भी ऐसी बीमारी का जिसमें इन दोनों बीमारियों के लक्षण मिल रहे हैं परंतु बीमारी बहुत पुरानी है, तो वहां पर आप हाई पोटेंसी यूज कर सकते हैं, petroleum graphites 200 पोटेंसी में, 1 एम पोटेंसी में, या इससे भी ऊपर आप जा सकते हैं। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।